दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि बिहार सरकार द्वारा आरटीपीएस एंड अदर सर्विस यानी कि सर्विस प्लस की जो वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे लॉगिन पेज में जब से नया वेबसाइट को ऐड किया गया तब से दोस्तों कई ऐसे प्रमाण पत्र है जिन्हें आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, लेकिन वो प्रमाण पत्र आपको देखने को नहीं मिल पा रहा है। इसी में एक है Character Certificate यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र, जिसमें कि आपके चरित्र को दर्शाता है। तो अगर आप चरित्र प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो नए वेबसाइट के माध्यम से किस तरह से आप चरित्र प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, ऑनलाइन अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस आगे इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरे बारीकी से बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में आपको पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो सुनाए तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों, नए वेबसाइट के माध्यम से चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले कोई भी ब्राउजर में टाइप करना है service online dot Bihar dot G O V dot in. ये लिख के आप जैसे सर्च करें तो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब इस वेबसाइट पर आप जैसे आ जाते हैं तो पहले आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉगिन। सिंपली आपको लॉगिन बटन पर इस तरह से क्लिक कर देना है। अब जैसे आप लॉगिन बटन पर क्लिक करें, सिंपली आपको इस तरह से लॉगिन के लिए आगे बढ़े, इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। लॉगिन के लिए आगे बढ़े पे आप जैसे ही क्लिक करें दोस्तों तो आप इस तरह से मेरी पहचान की वेबसाइट पर आ जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो पहले आपको इस वेबसाइट का लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाना होगा। इनका लॉगिन आईडी पासवर्ड कैसे बनाएंगे उस पर हमने पहले से वीडियो बना दी है। तो अगर आप वो वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में या फिर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो वो वीडियो को देख के पहले आप इनका यूजर आईडी पासवर्ड बना लीजिए। अब जैसे आप यूजर आईडी पासवर्ड बना लेते हैं उनको आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ देखिए आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। यूजर नेम से लॉगिन कर सकते हैं, मोबाइल नंबर से लॉगिन कर सकते हैं या अदर ऑप्शन के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो बेस्ट रहेगा आपको मोबाइल नंबर के माध्यम से। तो सिंपल आपको मोबाइल पे क्लिक कर देना है। उनका यहाँ पे आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर एंटर करना है, यहाँ पे पासवर्ड एंटर कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और ये जो दो बॉक्स दिया गया इन दोनों बॉक्स पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। और इस बॉक्स पे क्लिक करना है दोस्तों आपको सिंपली यहाँ से साइन इन बटन पे क्लिक कर देना है। साइन इन बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे छह डिजिट का ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपली साइन इन बटन पे इस तरह से क्लिक कर देना है। साइन इन बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों तो आप इस तरह से यहाँ पे साइन इन हो जाएंगे। साइन इन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे साइड में आपको कई ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बिहार स्टेट सर्विस। सिंपल आपको बिहार स्टेट सर्विस पे इस तरह से क्लिक कर देना है। अब जैसे आप बिहार स्टेट सर्विस पे क्लिक करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको बिहार के जितने भी डिस्ट्रिक्ट है सभी डिस्ट्रिक्ट के वेबसाइट का आपको लिंक देखने को मिलेगा, साथ ही आपको और भी सर्विस देखने को मिलेगा। तो सिंपल आपको इस तरह से इसको करते नीचे आ जाना है। अगर आप Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। ध्यान से देखेंगे तो दोस्तों यहाँ देखिए बिहार सर्विस प्लस, इस पर आपको इस तरह से क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक दोस्तों यहाँ देख सकते हैं Bihar service production access now. Simple आपको एक्सेस now पे इस तरह से क्लिक कर देना है। एक्सेस नाउ पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों तो अभी इस तरह से सर्विस प्लस की जो वेबसाइट है उस वेबसाइट में आप इस तरह से लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अप्लाई फॉर सर्विस। सिंपली आपको अप्लाई फॉर सर्विस पे इस तरह से क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों यहाँ देखिए आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस। इस पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों यहाँ पे बिहार सरकार के जितने भी सर्विस है वो सभी सर्विस आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप इसमें एक एक करके पूरे बारीकी से चेक कर लीजिए। अगर आप एक एक करके पूरे बारीकी से चेक नहीं करना चाहते तो यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सर्च बटन। सिंपली आपको सर्च बटन पर इस तरह से क्लिक करना है और यहाँ पे टाइप करना है सी एच ए आर। सिर्फ इतना ही लिख के सर्च करेंगे तो हम देखिए आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा issue of character certificate. Simply आपको इस पर इस तरह से क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ देखिए आपको एक फॉर्म के रूप में देखने को मिल जाएगा जिन्हें आपको पूरे बारीकी से स्टेप बाय स्टेप ध्यानपूर्वक भरना होगा। सबसे पहले दोस्तों के यहाँ पे आपसे देखने को मिलेगा आचरण प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र, application form of issue of character certificate. उसके बाद दोस्तों के यहाँ से आपको अपना भाषा का नाम सेलेक्ट करना होगा कि आपको जो प्रमाण पत्र मिलने वाले है वो कौन से भाषा में चाहते हैं। हिंदी में चाहते हैं तो आपको हिंदी पे क्लिक रहने देना है। अगर आप इंग्लिश में चाहते हैं तो इंग्लिश पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। तो मैं हिंदी में चाहता हूँ, मैं इस तरह से हिंदी पे क्लिक कर लिए। उनका दोस्तों यहाँ से आपको अपना जेंडर बताना है, मेल है फीमेल है जो भी है आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिए। उसका दोस्तों यहाँ से आपको अभिवादन बताना होगा। अगर आप अपने नाम के साथ श्री श्रीमती इस तरह का वर्ड लगाते हैं तो आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिए। अगर नहीं लगाते हैं तो कोई अभिवादन नहीं पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। उनका दोस्तों आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दूसरे जिनके नाम से आप Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करें उनका पूरा डिटेल्स भरना होगा। उनका आधार कार्ड पे जैसे भी इंग्लिश में नाम लिखा है हूबहू यहाँ पे आपको इंग्लिश में नाम लिखना होगा। नाम कुछ इस प्रकार से लिखना है, जैसे मान लीजिए कि राजू कुमार झा है तो आपको आर कैपिटल यानी कि शुरू का वर्ड आपको कैपिटल में लिखना है, बाकी आपको स्मॉल में लिखना है। तो कुछ इस तरह से राजू लिखना है। जैसे कुमार नाम है तो के आपको कैपिटल में, बाकी स्मॉल में। झा नाम है तो आपको फिर जे कैपिटल में, बाकी वर्ड आपको इस तरह से स्मॉल में लिख लेना है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आपको इंग्लिश में नाम लिख लेना है, यहाँ पे आपको हिंदी में नाम लिखना है। एक बार ध्यान है, अगर आप लैपटॉप या पीसी से ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आप इंग्लिश में नाम लिख के जैसे आप एक स्पेस एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिक हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। किसी कारणवश अगर हिंदी में कन्वर्ट नहीं होता है तो यहाँ पे खुद से आपको हिंदी में टाइप कर लेना है। ठीक इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे आपको अपने पिताजी का नाम इंग्लिश में लिखना है, यहाँ पे आपको अपने पिताजी का नाम हिंदी में लिखना है, यहाँ पे आपको अपने माताजी का नाम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे आपको अपने माताजी का नाम हिंदी में लिखना है। उसके बाद आपको इस तरह से इसको करते नीचे आ जाना है। किसी लेडीज यानी किसी महिला के नाम से Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करें तो यहाँ पे उनके हस्बैंड का नाम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे उनके हस्बैंड का नाम हिंदी में लिखना है। लेकिन किसी गर्ल्स या बॉयज या किसी पुरुष का ऑनलाइन अप्लाई करें तो ये कॉलम को खाली छोड़ देना है। यहाँ पे 10 डिजिट का मोबाइल नंबर एंटर करना है, यहाँ पे ईमेल आईडी एंटर करना है। ये दोनों कॉलम भरने से ये फायदा रहेगा कि जब आपका प्रमाण पत्र बन जाएगा तो मोबाइल पे मैसेज के माध्यम से और ईमेल पे Pdf के रूप में भेज दिया जाता है।
उनका दोस्तों यहाँ पे आपको अपना अस्थायी पता बताना होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ से अपना जिला का नाम सेलेक्ट करना है, जो भी आपके जिला का नाम है सिंपली आप अपने जिला के नाम पर इस तरह से क्लिक कर दीजिए। यहाँ से आपको अनुमंडल सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपको अपना प्रखंड का नाम सेलेक्ट करना है। उनका दोस्तों यहाँ पे आपको अपना विलेज या टाउन का नाम लिखना है, यहाँ पे आपको ग्राम या मोहल्ला का नाम लिख लेना है, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है, यहाँ पे डाकघर का नाम लिखना है, यहाँ पे वार्ड नंबर लिख लेना और यहाँ पे आपके एरिया का जो पिन कोड है वो पिन कोड लिख लेना है। उनका दोस्तों यहाँ पे स्थानीय निकाय का प्रकार बताना होगा। ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो ग्राम पंचायत पे क्लिक करना है, नगर निगम से आते हैं तो नगर निगम पे, नगर परिषद से आते हैं नगर परिषद पे, और नगर पंचायत से आते हैं तो नगर पंचायत पे क्लिक कर देना। तो मैं ग्राम पंचायत से आता हूँ तो इस तरह से ग्राम पंचायत पे क्लिक कर दिए। उनका दोस्तों यहाँ से आपको अपना पंचायत का नाम सेलेक्ट कर लेना है। उनका दोस्तों कि आपका जो सो अस्थायी पता और जो सो वर्तमान पता यानी कि परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है, तो उसमें आपको ये जो बॉक्स दिया है ऊपर जैसा सेम है जब इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक दोस्तों यहाँ देखिए आपका जो सो वर्तमान पता और जो सो परमानेंट एड्रेस दोनों सेम होगा तो आपका ऑटोमेटिक ये कॉलम फिलअप हो जाएगा। अगर दोनों सेम नहीं है तो आपको खुद से फिलअप करना होगा और ये वाले बॉक्स पे आपको क्लिक नहीं करना है। उसके बाद आपको इस तरह से इसको करते नीचे आ जाना है और नीचे आना दोस्तों कि यहाँ पे आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना होगा। उसके लिए सिंपल आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है, फाइल पे क्लिक करना है और जहाँ भी आपका पासपोर्ट साइज फोटो होगा वो फोटो आपको इस तरह से अपलोड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना पेशा बताना होगा, तो सिंपल आपको इस पर इस तरह से क्लिक करना है। अगर आप छात्र हैं, स्टूडेंट हैं तो इस पर क्लिक करना है। सरकारी सेवा गवर्नमेंट सर्विस है तो इस पर क्लिक करना है। निजी सेवा प्राइवेट सर्विस है तो इस पर क्लिक करना है। व्यापार यानी व्यापारी है तो बिजनेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। किसान है तो आपको ये किसान या फार्मर पे क्लिक करना है। ग्रीन यानी हाउस वाइफ है तो इस पर क्लिक करना है। इनमें से कुछ भी नहीं है तो आपको अन्य वाले ऑप्शन पर इस तरह से क्लिक कर देना है। तो मैं स्टूडेंट का अप्लाई कर रहा हूँ तो मैं इस तरह से छात्र पर क्लिक कर दिए। उनका दोस्तों कि यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आवेदन का उद्देश्य, जो आप Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करें वो सर्टिफिकेट आपको कहाँ काम आने वाला है। तो इनमें से दोस्तों के कुछ कॉलम आपको दिया गया, इनमें आप पढ़ लीजिए। अगर इनमें से है तो आपको उस पर क्लिक करना है, नहीं तो आपको यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, अन्य कोई कार्य जिसके लिए सक्षम प्राधिकार द्वारा पुलिस सत्यापन प्रतिवेदन का आवश्यक समझा जाए, तो इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। और जो भी उद्देश्य है, जैसे मान लीजिए कि आप फॉर्म भर रहे हैं वहाँ पे आपको जरूरत है तो यहाँ पे आपको लिख लेना है फॉर्म, इंग्लिश में यहाँ पे लिखना है और यहाँ पे आपको हिंदी में लिख लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है। यहाँ पे दूसरी आपको दो वर्षों का, पिछले दो वर्षों का आपको जो सो एड्रेस देना होगा, विवरण देना होगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले प्रकार पे क्लिक करना है। अब पिछले वर्ष का माना जा रहा है तो आपको पिछला पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपना जिला का नाम सेलेक्ट कर लेना है। तो जो भी आपके जिला का नाम है सिंपली आप अपने जिला का नाम सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना थाना का नाम बताना होगा, तो इस पर आप इस तरह से क्लिक कीजिए और जो भी आपके थाना का नाम है सिंपली आप अपने थाना के नाम पर इस तरह से क्लिक कर दीजिए। उनका दोस्तों यहाँ पे आपको अपने पिछले दो वर्षों का जो एड्रेस है वो एड्रेस आपको यहाँ पे लिख लेना है। तो अगर आपका जन्मजात वही सेम एड्रेस है तो आपको सेम एड्रेस यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पिछले दो वर्षों का महीने ईयर यानी कि इस महीने इस ईयर से लेकर इस महीने इस ईयर तक आपको यहाँ पे बताना होगा। तो सबसे पहले आपको महीने पे क्लिक करना है, यहाँ पे नवंबर सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद यहाँ पे 2020 यानी कि दो हज़ार नवंबर 2020 से लेकर मैं यहाँ पे अभी का यानी 2022 तक का बताना चाहूँगा तो इस तरह से हमने यहाँ पे वर्ष 2020 और महीने नवंबर सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद यहाँ पे आपको दोस्तों फिर से महीने सेलेक्ट करना हो तो मैं यहाँ पे दोस्तों जनवरी सेलेक्ट करता हूँ और ईयर यानी 2022 तक बताना चाह रहा हूँ, 2020 से 2022, तो मैं इस तरह से यहाँ पे 2022 सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है, यहाँ पे देखिए शपथ पत्र यानी सेल्फ डिक्लेरेशन दिया गया है, तो इन्हें आपको पढ़ लेना है और ध्यान है कि ये बॉक्स पे आपको इस तरह से राइट चिन्ह लगा हुआ रहना चाहिए। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखिए जैसा आपको कैप्चा कोड देखने को मिलेगा हूबहू वैसे कैप्चा इस जगह एंटर कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको सबमिट बटन देखने को मिलेगा, सिंपल आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके फॉर्म का इस तरह से प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। इनमें आपको पूरे बारीकी से चेक कर लेना है कहीं कुछ गलत तो नहीं है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करते नीचे आ जाना है और नीचे आना दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अटैच अनेक्सर, सिंपल आपको अटैच अनेक्सर पे इस तरह से क्लिक कर देना है। अटैच अनेक्सर पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट का नाम सेलेक्ट करना होगा कि कौन सा आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं। तो जिसमें कि आप देख सकते हैं निर्वाचन पहचान पत्र, Aadhaar card, PAN card, passport और भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट का नाम दिया गया है। तो इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो मैं आधार कार्ड अपलोड करूँगा तो मैं इस तरह से आधार कार्ड पे क्लिक कर दिए। उनका दोस्तों आपको सिंपली चूज फाइल पे क्लिक करना है, फाइल पे क्लिक करना है और जहाँ भी आपका आधार कार्ड होगा सिंपली आपको आधार कार्ड अपलोड कर लेना है। तो मैं इस तरह से यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कर लिए। उसके बाद आपको सिंपली सेव अनेक्सर पे इस तरह से क्लिक कर देना है। सेव अनेक्सर पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपका फॉर्म का फिर से एक बार फाइनल प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। तो अभी भी आप इसमें चेक कर लीजिए और चेक करना दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ से सबमिट बटन पे इस तरह से क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों इस तरह से आपका सफलतापूर्वक ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा और यहाँ पे आपको रिसीविंग देखने को मिल जाएगा। तो आप चाहे तो ये रिसीविंग को डाउनलोड कर लीजिए या फिर प्रिंट कर लीजिए। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सपोर्ट टू पीडीएफ, इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। अब इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों इस तरह से ये पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको एक डेट देखने को मिलेगा, ध्यान से देखेंगे तो सेवा प्रदान करने के प्रस्तावित तिथि। तो यहाँ पे जो डेट देखने को मिलेगा इस डेट के दो चार दिन के बाद आपके मेल पे पीडीएफ के रूप में और मोबाइल पे मैसेज के माध्यम से भेज दिया जाता है। अब एक बात ध्यान दें दोस्तों कि अगर आप Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो हो सकता है कि आपको अपने पुलिस स्टेशन जाके वहाँ पे वेरीफाई भी कराना पड़े। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से घर बैठे खुद से Character Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कन्फ्यूजन या कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।